नमस्कार दोस्तों, Astrobelief में आप सभी का स्वागत है। मैं एस्ट्रोलॉजर विवेक द्विवेदी आज बात करूंगा कि शनि देवता अगर कर्क लगन की कुंडली में पहले भाव में बैठते हैं तो इसका क्या परिणाम होगा। दोस्तों, मेष, वृषभ और मिथुन लगन के ऊपर शनि बारह भाव के जो वीडियोज़ है ऑलरेडी आ चुके हैं। आज ये कर्क लगन से मैं शुरुआत कर रहा हूँ, जो कि मैं बारह भाव के बारे में बात करूंगा। आज हम इस वीडियो में पर्सनली बात करेंगे कि शनि अगर पहले भाव में बैठे होंगे तो उसका क्या फल होगा। इसमें काफ़ी डीप तरीके से मैं बताता हूं और जितने कॉम्बिनेशंस मोस्टली देखे जाते हैं या बनते हैं चार्ट में, उन सभी को मैं एक्सप्लेन करता हूं। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा। शनि पहले भाव में कर्क लगन में क्या-क्या फल दे सकते हैं, क्या कॉम्बिनेशंस बनती है, अदर प्लैनेट के जो युतियां हैं उसके साथ कैसा फल देंगे, उन सभी के बारे में मैं आपसे यहाँ पे चर्चा करूंगा। तो वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले ये समझ लीजिए, जो कर्क लगन है ये चंद्रमा का लग्न है और चंद्रमा कहीं ना कहीं चंद्रमा शनि के बीच में एक शत्रुता है। और शत्रुता क्यों है? क्योंकि चंद्रमा जो है वो कहीं ना कहीं मन का कारक है और चंद्रमा जो है, क्योंकि मन जो होता है वो आलस और कहीं ना कहीं ऐसी चीज़ों की तरफ भागता है जो कहीं ना कहीं अमानवीय भी होती हैं, अधार्मिक भी होती हैं बहुत बार। तो इस और शनि जो है वो कर्मदाता है, वो एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल प्लैनेट आप कह सकते हो, एक टीचर, एक जजमेंट देने वाले प्लैनेट होते हैं। तो कहीं ना कहीं ये दो, अगर आप साइंटिफिकली भी देखेंगे तो ये दो प्लैनेट जो हैं इसलिए इनकी आपस में बनती नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल विपरीत है नेचर के। शनि जो है वो बंधन, वो बाउंड्रीज को बनाता है, वो बाउंडेशन को दिखाता है। वहीं चंद्र देवता जो है वो बोलते ना कि एक खुलापन, एक इंडिपेंडेंस नेचर जो होता है, एक चंचलता जो होती है उसको दर्शाते हैं। तो कहीं ना कहीं शनि और चंद्रमा के बीच में ये आपस में शत्रुता पाई जाती है। तो ये कहीं ना कहीं शनि देवता के शत्रु का लगन है समझ लीजिए, यानी कि चंद्र देवता का लगन शनि। इसलिए यहाँ पे आप देखेंगे शनि जो है यहाँ पे सातवें भाव एवं आठवें भाव, जो कि एक मारक स्थान माना जाता है, दूसरा अष्टम भाव जो है वो कष्टकारी माना जाता है, दुर्लभ स्थान माना जाता है किसी भी स्थिति में। तो इन दोनों स्वामी, इन दोनों ही हाउसेस के वो एक तरह से लॉर्ड बन जाते हैं जब बात कर्क लगन की होती है। अब क्या हो सकता है दोस्तों, देखिए आपको शनि को समझने से पहले वो कैसे परिस्थितियां, कैसे जीवन में स्थितियां ला सकते हैं उसको ये देखिए। ये मैंने दिखा है कि शनि किन चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं, आप पहले उसको समझ लीजिए। जैसे शनि जो है धीमी गति, डिलेस, कंसिक, कोई काम कंटिन्यूटी बार बार जाके कर, जैसे करियर में जॉब, जॉब शनि को दर्शाता है क्योंकि आप रोज एक ही काम को रिपीट, एक्सपीरियंस, जो आप एक्सपीरियंस जमा कर रहे हो तो काफ़ी समय लगता है एक्सपीरियंस को जमा करने में, तो एक्सपीरियंस भी शनि दर्, शनि दर्शाते हैं। जितने भी बूढ़े लोग हैं, वृद्ध लोग, इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी कुछ है। Servant, construction, karma, profession, labour class से लेके हर एक डिटैचमेंट की पोजीशन, कड़वा सच की बात हो गई अगर, knees, hair, death, disease, bone fracture, pain और एक तरह से इमोशनल पेन, इन सभी चीज़ों के लिए शनि देवता हमारे जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आपको बता दूं, अब बात हो रही है यहाँ पे शनि देवता अगर लगन में ही बैठे हैं आपके, तो याद रखिए शनि अब अष्टम के स्वामी और सातवें के स्वामी आपके लगन में, यानी कि दो आठवें और सातवें के जो मालिक हैं शनि देवता, वो आपके लगन में आ गए। और कौन से साइन में आए हैं? कर्क लगन। कर्क लगन जो है वो एक वाटर एलिमेंट है। कर्क लगन की जो एलिमेंट है वो पानी है, वाटर है। साथ ही साथ जो कर्क लगन है वो स्वतंत्रता यानी कि इंडिपेंडेंस को दर्शाता है, क्योंकि अगर आप काल पुरुष की कुंडली में देखेंगे चौथा भाव माना जाता है इसको। तो चौथा भाव क्या है? चौथा भाव आपका मन को दर्शाता है, माता को दर्शाता है, करुणा को दर्शाता है, डोमेस्टिक नेचर को दर्शाता है। और शनि कहीं ना कहीं क्रूर माने जाते हैं, स्ट्रिक्ट माने जाते हैं। तो शनि जैसा प्लैनेट आठ आके बैठता है तो कहीं ना कहीं इमोशन पे बाउंड्री बाउंड्रीज लगती, कहीं ना कहीं देखिए शनि अगर लगन में होगा ना, इंसान कॉम्पिटिटिव हो जाता है नेचर का, खास करके अगर फायरी साइन है तो। यहाँ पे क्या है, जल राशि है, तो वो कंपटीशन क्या इमोशनली कॉम्पिटिटिव होगा, यानी कि ऊपर ऊपर से तो ज़्यादा नहीं जाता, लेकिन जब बात होगी उसके इमोशंस की तो वहाँ पे वो कंपटीशन थोड़ा सा एक कॉम्पिटिटिव नेचर का उसके अंदर दिखे। दूसरा शनि यहाँ पे जल राशि में बैठे हुए हैं, तो ये थोड़ा सा मैं आपको कह रहा हूँ कि इमोशनल ड्राइनेस देते हैं। ऐसे व्यक्ति के जो है अगर वो कहीं पे बहुत ज़्यादा इमोशन लगाता है तो वहाँ से उसको बहुत बार कष्ट ही मिलेगा, यानी कि उसके इमोशंस जो है ना, ड्राई इमोशंस जिसे हम कहते हैं कि आदमी बहुत बार इमोशन लगाए तो नहीं, ऐसा एक सिचुएशन एक आ जाता है कि वो कहता है कि यार अब तो ना मतलब फ़र्क नहीं पड़ता है कुछ भी हो जीवन, इस तरह की सिचुएशन में भी आ जाता है बहुत बार। तो शनि लगन का जो है एक तो मेहनत कराता है, क्योंकि शनि की दसवीं दृष्टि आप देखेंगे आपके दशम भाव पे पड़ेगी, तीसरी दृष्टि आपके तीसरे भाव पे पड़ेगी, सातवीं दृष्टि आपके सातवें भाव पे पड़ेगी। ये शनि की दृष्टियां पड़ेंगी। तो तीसरी दृष्टि जो होती है शनि, यानी कि वहां से जहाँ जहाँ पे शनि तीसरी दृष्टि डालते हैं वहां से आपको सुख पाने के लिए काफी प्रयत्न करना पड़ता है, वहां पे कुछ अचीव करने के लिए आपको मेहनत ज्यादा कर। तीसरा भाव क्या है, भाइयों के साथ रिलेशन मेंटेन करने में काफी कुछ आपको मतलब एक तरह से काफी कुछ आपको करना पड़ेगा पर्सनली। दूसरा यहाँ पे तीसरा भाव, तीसरा सॉरी तीसरी दृष्टि पड़ रही, तीसरा भाव जो होता है आपकी छोटी छोटी यात्राओं का, रोजमर्रा के जो आपके छोटे छोटे प्रयत्न हैं, जो कि जो आपकी हैंड स्किल्स हैं, इन सब चीज़ों से जो एक हैप्पीनेस मिलना है या फिर इनसे कुछ रिवॉर्ड पाना है, थोड़ी थोड़ी सी यहाँ पे मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। सातवां जो एस्पेक्ट होता है कहीं ना कहीं शनि की अपनी उनकी जो पर्सनालिटी उसको ही दर्शाता है। अगेन यहाँ पे तो उनके ही साइन है, तो कहीं ना कहीं विवाह में थोड़ा सा एक डिटैचमेंट कह सकते हैं, रूखापन दो रिश्तों के बीच में, एक बोलते हैं ना एक जो गर्माहट होनी चाहिए उसको थोड़ा सा कोल्ड कर देते हैं। वो एक जो बोलते हैं ना एक बॉन्ड, एक जो रोमांटिक रिलेशनशिप बनना चाहिए वो थोड़ी सी नहीं बन सकती, वहाँ पे थोड़ी दिक्कत आती है और विवाह में भी डिलेज देखने मिल सकते हैं। दूसरा शनि की जो दसवीं दृष्टि है मंगल पे, यहाँ पे मंगल की राशि पड़ रही है मेष राशि, दशम भाव पे उनकी पड़ रही, तो दशम भाव पे अगर शनि की दृष्टि पड़ती वहां पे वो मेहनत मांगते हैं, वहां पे फिजिकल मेहनत वो थोड़ा सा मांगते हैं, यानी कि ऐसा इंसान को थोड़ी फिजिकल मेहनत करनी पड़ सकती है अपने कार्य क्षेत्र में, यानी कि यात्राएं करनी पड़ सकती हैं या फिर किसी भी प्रकार का हैंड स्किल या कोई भी ऐसा काम जिसमें थोड़ा सा फिजिकल हार्डवर्क भी इन्वॉल्व हो, इसकी तरफ ये इशारा करता है। ये तो सिर्फ मैंने जो बताया कि मात्र सिर्फ शनि का आपको फल बताया है। अब इसमें जो कॉम्बिनेशन अगर जुड़ते हैं, दृष्टियां जुड़ती हैं, तो चीज़ें जो है बदल जाती हैं। अब यही शनि अगर मैं एग्जाम्पल दूं, मान लीजिए आपके कुंडली में बृहस्पति यहाँ विराजमान है, यहाँ पे, या फिर समझ लीजिए यहाँ पर, या फिर यहाँ पर भी अगर विराजमान है, तो अब जो है ऐसे व्यक्ति के लिए शनि जो है कहीं ना कहीं बहुत अच्छा प्लैनेट बन जाएगा। यानी कि खास करके जब बात आएगी, यानी कि वैवाहिक जीवन भी ठीक ठाक रहेगा, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि विवाह के स्वामी बन जाते हैं। ससुराल पक्ष से भी बेनिफिट मिलने के चांसेस रहेंगे। इवन जो जीवन में जो कार्य, व्यापार और करियर होगा वो भी थोड़ा सा स्मूथ चलेगा, ज़्यादा डिफिकल्टीज नहीं दिखाई देंगी, अच्छी कंपनीज की नौकरियां या ऑफर्स आसानी से मिलेंगी। सिचुएशन क्या होनी चाहिए, बृहस्पति इन्हीं किसी खानों में बैठे होने चाहिए जो मैंने आपको दिखाया, पांचवा, सातवां या नौवां खाना, यानी कि फिफ्थ, सेवेंथ या नाइन्थ हाउस में अगर जुपिटर बैठे हैं, ये थोड़ा सा एक अच्छा साइन माना जाएगा। लेकिन जो मैंने चीज़ें बताई सिर्फ उन्हीं टर्म्स में, in related to career, jobs, in related to marriage, थोड़ा सा ये चीज़ों को सुधार देंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, यहाँ पे मान लेते हैं शनि के साथ चंद्रमा भी विराजमान है, एक ही एक ही स्थिति में आ गया। अब अगर इस स्थिति में शनि और चंद्रमा दोनों की युति बनी हुई है आपकी कुंडली में, तो ये विषयोग भी कहलाता है। तो क्या होता है, अगर शनि चंद्रमा की युति हो जाती है और चौथे भाव में केतु जैसा ग्रह बैठा है एग्जाम्पल के, या फिर यानी कोई अग्नि प्रधान ग्रह नहीं बैठा है सपोज, तो क्या होगा, इंसान थोड़ा सा इंट्रोवर्ट हो जाएगा, सामाजिक तौर तरीकों से थोड़ा भागेगा, तो ऐसे लोग सामाजिक ज़्यादा नहीं हो पाते हैं, ये एक दिखाता है। दूसरा, अब इसमें जो एक बोलते हैं ना कि खुद को नीचा दिखाने का एक आदत हो जाएगा कि यार मेरे से नहीं होता, मेरे साथ ही ऐसा होता है, मेरे अंदर ही मेरे को ही सब नीचा दिखाते हैं, मेरे के अंदर ही कमियां ढूंढते हैं, ऐसे इसकी शिकायतें होने लगेंगी। क्योंकि अब चंद्रमा पे ना बहुत सारे बंद है, तो इसको ना बहुत ऐसा ऐसा लगे कि बांध के रखा है, मतलब पूरी पर्सनैलिटी जो है खुल के निखर के बाहर नहीं आ पा रही, एक्सप्रेशनल इश्यूज आ जाएंगे, मतलब इनकी ये जो हैं वो खुल के जाहिर नहीं कर पाएंगे क्योंकि चंद्रमा और चंद्र शनि यहाँ पे साथ में आ गए। तो ये एक दिखाता है कि ये एक इफेक्ट होता है जब चंद्रमा शनि साथ में आते हैं। और ये इफेक्ट और भी तगड़ा कब हो जाएगा, अगर आपके चौथे भाव में केतु जैसा प्लैनेट बैठ जाता है, तो और भी इसके परिणाम सेम दिखाई देंगे। उसी प्रकार से चंद्रमा अगर यहाँ बैठे हों, चंद्र चंद्र देवता यहाँ पे बैठे हों, या फिर चंद्र देवता यहाँ पे बैठे हों, इन भी स्थितियों में लगभग लगभग नॉट एग्जैक्टली बट मोटा मोटा कुछ ऐसी स्थिति बनेगी, याद रखिएगा। अब अब अगर मान लेते हैं आपके चंद्र, आपके यहाँ पे मंगल देवता जो है वो शनि के साथ बैठे हैं, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ मार्स की।
यानी कि दशम भाव के स्वामी और पंचम भाव के स्वामी जो है वो एक तरीके से केंद्र त्रिकोण राजयोग भी बनेगा। बट देखिए शनि मंगल साथ में आए, इसे संघर्ष योग कहा जाता है। संघर्ष योग इसलिए कहा जाता है, ऐसा आदमी ना क्रांतिकारी विचार का हो जाता है। अब ये ना ज़्यादा इनजस्टिस बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। अब इसको ऐसा लगेगा कि यहाँ ऐसा नहीं, ये तो यहाँ पे अन्याय हो रहा है। जहाँ पे बात अन्याय की आएगी, इनजस्टिस की आएगी, वहाँ बहुत मतलब घुटन सी होने लगेगी इनको, ये बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। शनि मंगल है, बहुत जल्दी गुस्सा आना, किसी बात पे चिढ़ जाना, बहुत मतलब एंगर इशू भी हो सकता है। और ऐसे प्लानट है तो ऐसे लोगों को मैं एक सजेशन देता हूँ, वाहन चलाते वक्त जीवन में हो सकता है आपके जीवन में एक से एक से ज़्यादा बार सर्जरीज आपकी हो जाए, क्योंकि दो दो क्रूअल प्लैनेट आपके लगन में बैठे हैं, तो अपने सर का हिस्सा, अपने फेस का हिस्सा स्पेशली इसका ध्यान रखिए। और इवन गाड़ी चलाते हो, ऐसा कोई भी काम जहाँ पे एक्सीडेंटल रिस्क ज़्यादा इन्वॉल्व है, वहाँ पे सोच समझ के जो है कार्य करिएगा, ठीक है। अब दूसरा एक मैं बता देता हूँ, सपोज करते हैं यहाँ पे बुध देवता विराजमान है आपकी कुंडली में, मर्कुरी। अब मर्कुरी जो है वो बारहवें के स्वामी है एवं तीसरे के स्वामी है। ये कहीं ना कहीं विदेश यात्रा या विदेश से संबंधित चीज़ों को दर्शाता है और ऐसा भी दिखा सकता है कि आप जन्म के बाद जो है आपके माता पिता कहीं और शिफ्ट हो जाए, कहीं और शिफ्ट होने की संभावना बने, जैसे कि जन्म हुआ आपके दो तीन साल में, चार साल में आप कहीं ना कहीं आपका शिफ्टिंग हो गया आपके माता पिता, लेकिन ये एक दिखाता है। दूसरा, या फिर ये दिखाता है कि आपकी ट्रैवलिंग ज़्यादा हो सकती है और थोड़ी सी यात्राएं आपके जीवन में देखने मिल सकती हैं ज़्यादा से ज़्यादा। बुध साथ में है शनि के साथ, ये बिजनेस के लिए ऐसे लोगों का व्यापारिक जो माइंडसेट होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, व्यापार को थोड़ा अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये व्यापार को समझने के लिए, व्यापारिक ढंग को समझने के लिए ये कॉम्बिनेशन अच्छी है। पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसके व्यापार के लिए अच्छी, बिकॉज कॉम्बिनेशन तो देखिए, क्योंकि कुंडली ऐसी है कि बुध जो है बहुत कंफर्टेबल प्लैनेट नहीं है इस लगन में, क्योंकि बारहवें और तीसरे के मालिक हैं, तो कहीं ना कहीं इतना अच्छा नहीं, लेकिन हाँ ऐसे आदमी जो है वो इनका जो माइंडसेट होता है वो व्यापार को समझने में कुशल होता है। अब समझते हैं अगर यहाँ पे शुक्र देवता आपके कुंडली में शनि के साथ विराजमान है, वीनस की बात मैं कर रहा हूँ, अगर वीनस आपके फ़र्स्ट हाउस में विराजमान है तो वीनस आप देख सकते हैं ग्यारहवें के स्वामी हैं एवं चौथे के स्वामी हैं। तो अगेन यहाँ पे ये एक तरह का पर्सनैलिटी जो है आपका अब निखर के आएगा। शनि शुक्र की युति है, ऐसा आदमी इंडस्ट्रीज लगाने वाला, एक अच्छी पर्सनैलिटी जिसे मैं कह सकता हूँ। अच्छी पर्सनैलिटी से मेरा कहने का मतलब है जो जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, इन्फ्लुएंसबल है, लोगों पे वो अपने असर को छोड़ता है, जिससे मिलता है उसके ऊपर एक एक असर पड़ता है, वो कुछ उसको दे के जाता है। लोग पूछते हैं यार यार इस आदमी से ये सीखने योग्य है, इसके व्यवहार में ये कुशलता है, ऐसी बातें होती हैं। तो शनि शुक्र का कॉम्बिनेशन अगर लगन में है तो कहीं ना कहीं ये आपके पर्सनैलिटी को इन्हेंस करता है फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी जो बात है, ये एक प्रकार का अगर मैं देखूं ग्यारहवें और सातवें का यानी कि बिजनेस का योग अच्छा बनता है अगर ये दोनों के मध्य, क्योंकि सातवें का स्वामी शनि और ग्यारहवें का स्वामी, तो सेवन इलेवन की कॉम्बिनेशन यहाँ पे बन जाती है, जो कि थोड़ा सा विवाह को भी अच्छा करेगी, वैवाहिक जीवन को भी कुशल देगी और साथ ही साथ ऐसा आदमी व्यापार में भी कुछ अच्छा जरूर कर सकता है। व्यापारिक माइंडसेट का होना होगा तो जीवन में अच्छा कुछ कर सकता है। अब जब मैं ये कुछ कह रहा हूँ तो इसके लिए देखिए, किसी भी कुंडली में बेसिक रूल है कि कोई भी कुंडली तभी स्ट्रांग मानी जाती है जब उसका लग्नेश ठीक ठाक हो, यानी लग्नेश की स्थिति अच्छी हो, यानी चंद्रमा, चंद्रमा की स्थिति तभी अच्छी होगी जब वो शनि की दृष्टि में ना हो, शनि के साथ ना हो, केतु के साथ ना बैठा हो और वृश्चिक राशि अष्टम भाव एटलीस्ट यहाँ पे तो ना बैठा हो, तभी उसकी स्थिति जो है लगभग मैं ठीक ठाक मानूंगा। इवन सिक्स हाउस भी बहुत अच्छा नहीं, बट फिर भी ओवरऑल वो ठीक ठाक चल जाएगा। अब सपोज करते हैं इस कुंडली में शनि देवता के साथ आपकी कुंडली में यहाँ जो विराजमान है सूर्य देवता है, सन, जो कि दूसरे भाव के स्वामी हैं। अगेन ये दिखाता है परिवार से आपको कहीं ना कहीं, देखिए अब लगन के अंदर सूर्य और शनि आ गए, तो अगेन वही जो बात होगी, सेल्फ एस्टीम ज़रूरत से ज़्यादा होगी। ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है कि पिता पुत्र को एक जगह पे काम नहीं करना चाहिए, एक ही तरह का काम नहीं करना चाहिए, तो ये थोड़ा सा उस पर ध्यान देना पड़ता है। दूसरा, ये जो कॉम्बिनेशन होता है Saturn सन का, ये इंसान को बहुत बार बहुत बड़ी ऊंचाइयों पे भी लेके जाता है, बट ये, ये तभी हो सकता है जब बाकी के ग्रहों का थोड़ा सपोर्ट हो जाए। जैसे कि मान लीजिए, जैसे मैंने कहा था बृहस्पति की दृष्टि मिल जाए इस कॉम्बिनेशन को, बृहस्पति की कहीं से, जैसा मैंने पहले बताया था पांचवें सातवें इवन या फिर नौवें स्थान पे बृहस्पति हो, तो ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा कर सकता है। अदरवाइज थोड़ा सा चिड़चिड़ापन और क्रोधित स्वभाव का, बहुत ज़्यादा इगोस्टिक भी हो सकता है इंसान यहाँ पे सूर्य शनि के बैठने की वजह से, और आपस में अपनी पर्सनैलिटी में ही एक द्वंद्व रहेगा, मतलब कब क्या कर दिया, कब क्या बोल दिया, कब कैसे बिहेव कर लिया, थोड़ा सा उसमें एक आ, उसको समझना मुश्किल हो जाएगा, एक मैं कहूँगा। दूसरा, दूसरे का स्वामी लगन में आ रहा, ऐसा आदमी उसकी पर्सनालिटी से पैसा, मतलब उसके वजह से होता है ना, जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं समझाना चाहता हूँ, जैसे आज के डेट में होता है इन्फ्लुएंसर, यानी कि वो खुद हैं, उसके वजह से ही जो है उनका मनी जनरेट हो रहा है। फिल्म स्टार्स हो गए, सेलिब्रिटीज हो गए, मतलब कहीं ना कहीं जैसे इवन ऐसा आदमी जैसे एथलीट है, कोई क्रिकेटर है, आपके अंदर ऐसी कोई स्किल है कि आपकी पर्सनैलिटी की वजह से आप कुछ अर्न करते हो, पैसा अर्न करते हो, तो ये उसका भी कॉम्बिनेशन ओवरऑल यहाँ पे अच्छा बनता है। अब लास्ट में बात कर लेते हैं राहु। अगर राहु के साथ विराजमान है तो इससे तो आपको पता है श्रापित योग भी कहा जाता है। हालांकि देखिए इस योग, इस अगर ये कॉम्बिनेशन आपके चार्ट में है तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल कहूँगा कि ऐसे व्यक्ति को स्वास्थ्य पे थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि केतु यहाँ पे होंगे। वैवाहिक क्षेत्र में भी दिक्कत परेशानी देखने मिल सकती है राहु केतु को, क्योंकि वन और सेवन के एक्सेस में आ जाते हैं। Saturn राहु की कॉम्बिनेशन ऐसे इंसान को सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बुरी संगत से बचना है। बुरी संगत में अगर आप चले गए, ऐसे व्यक्ति के साथ आप हो जिसका गलत कामों में, गलत हरकतों से वो लिप्त है, तो ऐसा व्यक्ति बर्बाद होने में उसको ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो ऐसे व्यक्ति को मैं कहूँगा जिसकी भी कुंडली में शनि राहु हैं, ऐसे व्यक्ति को गलत संगत से बचना चाहिए, सही संगत रखे, सही लोगों के साथ उठे बैठे, तो ओवरऑल ये ये कॉम्बिनेशन ठीक ठाक रहती है। और शिव भगवान की पूजा, शिव को शिव साधना इनके लिए बेस्ट बेस्ट वर्क करेगी, याद रखिएगा। बुरी संगत से बचना है और पिता की सेवा भी ऐसे लोग करते हैं अपने जीवन में, उनको कहीं ना कहीं ये भी जाना जाता है। तो ये था शनि राहु का कॉम्बिनेशन। अगर सपोज कर लीजिए इसका उल्टा मैं कर दूं, यहाँ पे आपके साथ केतु विराजमान है, शनि केतु और राहु देवता यहाँ पे है। विवाह के लिए तो अब भी उतना कोई वैवाहिक जीवन के लिए तो थोड़ा अभी भी परेशानी लाएंगे शनि केतु, अब ये दिक्कत होगी। अब ये जो इंसान है इसके अंदर और भी ज़्यादा एक्सप्रेस एक्सप्रेशनल इश्यूज पाए जाएंगे। और इसी स्थिति में मान लीजिए चंद्रमा इनका आठवें में बैठा है यहाँ पे मून, तो दिक्कत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी ये कॉम्बिनेशन में। मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा रहेगा, इमोशनल डिप्रेशन एंड एंग्जाइटी, ऐसे सब चीज़ें बहुत हो सकती हैं। ऐसा आदमी तांत्रिक भी बन सकता है, मैं आपको बता दूं, तंत्र योग में भी जा सकता है, लेकिन हाँ जीवन में कष्ट थोड़े देखने पड़ सकते हैं, क्योंकि अगर खास करके चंद्रमा अगर यहाँ बैठा हो तो। तो ये शनि केतु मैंने आपको बता दिया। तो ये था दोस्तों ओवरऑल मैंने सारे कॉम्बिनेशंस आपको एक्सप्लेन कर दिए। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, माफ़ी चाहूँगा। अगर आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं या फिर ज्योतिष से रिलेटेड पोस्ट आपको पसंद है तो आप मेरे Instagram पे ज़रूर विजिट कीजिए। काफ़ी नॉलेजेबल और ऑथेंटिक पोस्ट आपको वहाँ पे मिलेंगे, एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा। या मेरा फेसबुक हैंडल पे जा सकते हैं, मेरा Pinterest भी है, वहाँ पे भी आप हैंडल वहाँ पे भी विजिट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप कोर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो एस्ट्रोलॉजी का कोर्स कम्प्लीटली मैं एडवांस एस्ट्रोलॉजी आपको Predictive Astrology सिखाता हूँ, जो कि मार्केट में काफ़ी आप हैवी बजट में है, वो मेरे यहाँ पे आप आराम से one to one on one मैं यहाँ पे सिखाता हूँ, जो कि आप मेरी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, सारी चीज़ें वहाँ पे मेंशन है। तो दोस्तों यहीं पे मैं वीडियो को विराम देता हूँ। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।